हेलो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं DECE प्रोग्राम के जो स्टूडेंट हैं उनको अपना प्रोजेक्ट कैसे सबमिट करना है, इस पोर्टल पे कैसे आना है उनको, और इसके साथ साथ इसकी क्या क्या टर्म एंड कंडीशन है और आपको किस साइज़ में अपना प्रोजेक्ट सबमिट करना है और कैसे करना है ताकि आपका प्रोजेक्ट रिजेक्ट ना हो और पहली बार ही सबमिट करके आपको आपका प्रोजेक्ट फाइनल हो जाए और आपको अच्छे मार्क्स मिल जाएं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप हमारे newscheme ORG चैनल पर पहली बार आए हैं, जहां अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया करके सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी दबाएं ताकि आपको हर अपडेट सबसे पहले मिलता रहे। दोस्तों, सबसे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जो कि आठ दिन पहले आप देख सकते हैं, जैसे कि ये DEC फोर जो DEC pro, project submission का जो नोटिस आया था तब मैंने ये वीडियो बनाया था, लेकिन ये मैंने इतना डिटेल में नहीं बताया था कि इसको आपने कैसे सबमिट करना है, जिसके रिलेटेड बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे कमेंट किया इसका लिंक नहीं मिल रहा है, इसकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स है, मुझे व्हाट्सएप आए और इसके ऊपर भी बहुत सारे कमेंट आए, इसलिए ये मैं सेकंड वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको इसमें कोई भी दिक्कत ना आए, कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इसकी जो टर्म एंड कंडीशन है क्या क्या है वो आप जहाँ से पढ़ लीजिएगा। अगर आपको फिर भी समझ नहीं आता है तो जो मेरी दूसरी वीडियो है वो आप जे वाली वीडियो आप जे चेक कर लीजिएगा, आप newscheme ORG चैनल पे आके, और इसको आप डिटेल से बात कर सकते हैं, आपको पूरा समझ आ जाएगा कि इसकी क्या क्या टर्म एंड कंडीशन है। नहीं तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी इसे देख सकते हैं। आपने नीचे आके जहाँ पे जस्ट पर क्लिक करना है और ये आपको एक लिंक मिल जाता है जहाँ पर आपने क्लिक करना है प्रोसीड टू कंटिन्यू, और उसके बाद जहाँ पे अपना इनरोलमेंट नंबर डालना है, प्रोग्राम जो भी आपका है वो आपने सेलेक्ट करना है, और उसके बाद अपनी सही सही डेट ऑफ बर्थ डाल के और जो भी यहाँ पे कैप्चर फिलअप होते हैं, आ, शो होते हैं वो जहाँ पे फिलअप करके सिक्योरिटी कोड जहाँ पे सबमिट कर देना। चलिए मैं इसे सबमिट कर लेता हूँ। जैसे आप सबमिट करते हैं उसके बाद आपके सामने कुछ एज पेज आ जाएगा। अगर आप वहाँ पे कोई गलती करते हैं अपने इनरोलमेंट नंबर में, अपने नाम में, सॉरी अपने इनरोलमेंट नंबर में, अपने डेट ऑफ बर्थ में, तो आ, और अपने प्रोग्राम में, तो आपको जहाँ पर ये पेज देखने को नहीं मिलेगा। आपको यही प्रॉब्लम आएगी कि ये आपका इनरोलमेंट नंबर एग्जिस्ट नहीं है। आप वहाँ से सही से सबमिट कीजिए करें और उसके बाद आपको ये पेज देखने को मिल जाएगा जहाँ पर आपकी पूरी डिटेल जहाँ पे पूरा दिया हुआ है, आप जहाँ से पढ़ लीजिएगा। और उसके बाद जहाँ पे आ जाता है मोबाइल नंबर, अपना जहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर कीजिए और जहाँ पे ईमेल आईडी एंटर कीजिए लेकिन सही से जो भी आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर वैलिड है उसी को ही जहाँ पे एंट्री कीजिए, अदरवाइज़ आपको बाद में प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकती है। उसके बाद जहाँ पे दिया है course code for uploading project, तो जहाँ पे आपने वो कोर्स कोड सेलेक्ट करना है जो आप अपना प्रोजेक्ट अपलोड करना चाहते हैं। तो जहाँ पर कोई भी प्रोजेक्ट अपलोड करने के लिए नहीं दिखा रहा है, क्योंकि जहाँ पर जो मैंने प्रोग्राम सेलेक्ट किया है वो बी कॉम है और इसका कोई भी ऐसा डीसी प्रोग्राम ऐसा कुछ भी नहीं है जो इसको सबमिट करना है। ये सिर्फ मैं एक सैंपल के तौर पे आपको दिखाने के लिए ये वाला इसका एनरोलमेंट नंबर लगा के मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे आप जहाँ पे अपना एनरोलमेंट, जहाँ पे अपना प्रोजेक्ट सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद आपको जहाँ पे दिखा रहा है कि रिक्वायर सबमिशन आप जहाँ पे आपने जैस कर देना है और उसके बाद जे वाला आता है इसको भी सिलेक्ट करके जैस कर देना है। उसके बाद जे वाला जो आता है जहाँ पर इसको बताया जा रहा है कि आप पहली बार अपना प्रोजेक्ट सबमिट करें जहाँ दूसरी बार कर रहे हैं, मतलब रीसबमिट कर रहे हैं। अगर आपका पहली बार प्रोजेक्ट रिजेक्ट हो गया, आप दोबारा से सबमिट करें तो आप रीसबमिट कर सेलेक्ट कर सकते हैं। और जैसे आप रीसबमिट सेलेक्ट करेंगे तो आप आपको जहाँ पे मिल जाता है in case resubmit the project report, जहाँ पे आपने डेट ऑफ एंड अमाउंट जो भी आपने भरा था वो जहाँ पे सबमिट करना है। लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, जहाँ पे आपने फर्स्ट टाइम डालना है और उसके बाद अपने प्रोजेक्ट जो आपकी फ़ाइल है उसको जहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे आप जहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये आपकी एक ब्राउज में ओपन हो जाएगा। आपने जहाँ भी अपना प्रोजेक्ट रखा है, फॉर एग्जांपल मैं कुछ जे PDF है इसको सिलेक्ट करके जहाँ पे सबमिट कर दूँ कर दूँगा। जैसे मैंने जहाँ पे सबमिट किया तो ये कुछ ऐसा था जहाँ पर प्रीव्यू दिखा रहा है, तो मैं इसको इसकी जगह मैं कुछ और अपलोड कर लेता हूँ। जैसे मैंने कोई दूसरा और अपलोड किया तो वो भी जहाँ पर इसकी प्रोजेक्ट की जो फाइल है वो दिखा रहा है जहाँ पे। और उसके बाद जहाँ पर आपको जहाँ पर पूरा बताया जा रहा है कि जो भी आप अब फाइल अपलोड करने वाले हैं वो सिर्फ और सिर्फ PDF में ही आप अपनी फ़ाइल अपलोड करें। और उसके साथ साथ जो भी आपकी पूरी PDF का साइज़ होने वाला है वो 25 MB ही साइज़ अलाउ होगा। उससे ज़्यादा अगर आपका साइज़ होता है तो ये आपका प्रोजेक्ट अपलोड नहीं होगा। और उसके बाद आप नीचे आएंगे जहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन है, और उसके बाद ये वाला चेक मार्क करके और प्रोसीड टू सबमिट कर देंगे। ठीक है, जैसे आप प्रोसीड टू सबमिट कर देंगे उसके बाद आपका प्रोजेक्ट सबमिट हो जाएगा। लेकिन अगर आपको आपकी जो फाइल है वो 25 MB से ज़्यादा है तो इसको कम कैसे करना है वो मैं आपको प्रोसेस दिखाता हूँ। सबसे पहले आपने गूगल में जाके सर्च करना है कंप्रेस PDF। उसके बाद आपके सामने बहुत सारे जहाँ पर PDF कंप्रेस करने वाली वेबसाइट आ जाएगी, जहाँ पे आपको पहला आ जाएगा स्मॉल पी डी एफ डॉट कॉम, जो बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, जो प्रीमियम और फ्री दोनों में आपको कंप्रेस करके PDF एक अच्छे साइज में प्रोवाइड करता है। तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। आप दूसरे भी किसी के साथ जा सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। मैं आपको रिकमेंड नहीं करता कि आप स्मॉल PDF के ही साथ जाएं। उसके बाद जहां पर आपको बता रहा है कि अपना फाइल सेलेक्ट करें, आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हैं। जो भी आपकी फाइल है, मान के चलते हैं मैं इसी को ले लेता हूँ क्योंकि मैं आपको सिर्फ और सिर्फ दिखाना चाहता हूँ। उसके बाद जहाँ पे ये अपलोड हो जाते हैं, जैसे अपलोड फाइल हो जाती है जहाँ पे अपलोड हो जाएगी, उसके बाद आपको कंप्रेस करने के लिए बताया जाएगा और उसके बाद आपको डाउनलोड करने के लिए बताया जाएगा। उसके बाद आप डाउनलोड कर पाएंगे और उसके बाद जैसे आपकी डाउनलोड हो जाती है, उसका जो भी साइज होता है वो कंप्रेस हो जाता है, लाइक आपका 30% तक कंप्रेस हो जाता है। तो मैं भी आपका 30% कंप्रेस हो जाएगा तो उसके बाद ये आप, आप अपलोड कर पाएंगे। इससे भी और ज़्यादा आप कंप्रेस करना चाहते हैं तो उसकी क्या होता है कि जो क्वालिटी होती है तो वो बहुत ज़्यादा डिक्रीज़ हो जाती है, बहुत कम हो जाती है। लेकिन मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा, जब भी आप अपना प्रोजेक्ट कंप्रेस करते हैं, जहाँ कोई भी फाइल कंप्रेस करते हैं तो उसके बाद आप उसे ओपन करके चेक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि वो आपको पढ़ने में आती है या नहीं। अगर वो पढ़ाई लाइक आप उसे पढ़ ही नहीं पाएंगे तो लाइक जो भी आपका प्रोजेक्ट चेक करेगा तो वो पढ़ ही नहीं पाएगा, तो वो डेफिनेटली रिजेक्ट ही होगा। तो डेफिनेटली जब भी आप अगर आप PDF कोई भी कंप्रेस करते हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट कंप्रेस करते हैं, उसके बाद उससे एक बार ओपन करके ज़रूर देखिएगा कि वो आप पढ़ सकते हैं, वो पढ़ने के लायक है या नहीं है। उसके बाद ये अपलोड कर देना है। तो मैं भी ये आपकी वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है। लेकिन अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये आपको लिंक कहाँ से मिलेगा और कैसे इसे ओपन करना है। उसके लिए आपने सबसे पहले अपने newscheme.org website के ऊपर आ जाना है। इसके लिए आप इग्नू की वेबसाइट पे ऊपर भी आ सकते हैं, लेकिन मैं आपको ये रिकमेंड इसलिए करता हूँ क्योंकि इग्नू वाले कई बार वो लिंक हटा देते हैं और उसके बाद आप फिर मुझे कमेंट करोगे कि जहाँ तो लिंक दिखाई ही नहीं दे रहा है, जहाँ पर है ही नहीं। तो इसी प्रॉब्लम्स के लिए मतलब मैं जहाँ पे अपलोड कर दिया हूँ। जैसे आप newscheme O R G website पे आ जाएंगे, उसके बाद आपने इग्नू जहाँ पे जी कैटेगरी मिल जाती है, जहाँ पे आपने क्लिक करना है, जहाँ पे आपको बहुत सारी ऊपर की सेक्शन दिखाई दिखाई देती है, जहाँ से जो भी आपको पसंद है उसे क्लिक कर सकते हैं। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं DECE प्रो project के बारे में। तो जहाँ पे आपको first second and third number जहाँ पे आपको मिल जाता है ऑनलाइन सबमिशन ऑफ प्रोजेक्ट। मुझे बहुत सारे स्टूडेंट ने कमेंट किया कि जहाँ पे डीसी है ही नहीं है, तो डीसी जहाँ पे है नहीं है, बट जैसे आप जहाँ पर क्लिक करते हैं, जैसे आप मैंने भी जहाँ पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं डीसी DECE प्रोग्राम जहाँ पर है, क्योंकि वहाँ पर DECE प्रो, प्रोग्राम नहीं है। और अब मैं बात करूँगा कि जैसे आप जहाँ पे सबमिट करेंगे, और हो सकता है कि जे वाला जो अपडेट है अभी तीसरा नंबर पे है, जे थोड़ा नीचे हो जाए, क्योंकि कोई भी इग्नू का अपडेट आता है वो मैं यहीं और इसी न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट के सेक्शन में अपडेट करता हूं, तो हो सकता है नीचे, लेकिन आप ध्यान से पढ़ लीजिए कि ऑनलाइन सबमिशन ऑफ प्रोजेक्ट ये वाला ही है, रिपोर्ट जून 2022 टर्म एंड एग्जामिनेशन, तो ये वाला ही है, इसी प्रोजेक्ट पे आपने क्लिक करना है और आप सबमिट कर पाएंगे। तो मैं भी ये वीडियो आपकी बहुत ही हेल्पफुल रहने वाली है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है, मैं भी अगर आपकी वीडियो हेल्पफुल रही तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है, क्योंकि इस चैनल के ऊपर आपको हमेशा और हमेशा इग्नू के रिलेटेड ही हर टॉपिक मिलने वाला है। कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं मिलेगा जो किसी और टॉपिक को लाइक किसी और कैटेगरी को डेडिकेट करता हो। तो सिर्फ और सिर्फ इग्नू के रिलेटेड, अगर आप इग्नू के स्टूडेंट हैं तो डेफिनेटली आपको ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।